Meena Ki Soojh बूझ। रात का समय था, लगभग बारह बजे थे। मीना विद्यालय से मिला काम समाप्त कर उसी समय पलंग पर लेटी थी। पास में उसका छोटा भाई सोया था। दूसरे कमरे में माँ और बाबूजी सो रहे थे। उसकी माँ की तबीयत ठीक नहीं थी। दवाई खाकर वे बड़ी मुश्किल से सोई थी। दफ्तर से थके हारे आए बाबूजी भी गहरी नींद में सोए थे। तभी अचानक धम की आवाज़ हुई। मीना ने सोचा, कोई बिल्ली होगी। वह सोने का प्रयत्न करने लगी। तभी उसे एक परछाई दिखी। बारह वर्षीय मीना को समझते देर न लगी कि कोई चोर घर में घुसा है। वह बुरी तरह डर गई, पर उसने हिम्मत नहीं हारी। पास में सोए छोटे भाई को भली भांति लिहाफ से ढक दिया, जिससे वह कहीं जाग न जाए। मीना बड़े ध्यान से चोर को देखने लगी। चोर सब तरफ़ झांकता हुआ एक कमरे की ओर बढ़ा। मीना ने बहुत सूझबूझ से काम लिया। उसने फोन से पड़ोसी का नंबर मिलाया और कहा, आंटी, अंकल को लेकर जल्दी आ जाओ, घर में चोर घुसा है। जैसे ही चोर कमरे के अंदर घुसकर अलमारी खोलने लगा, मीना ने आगे बढ़कर कमरा बंद कर दिया और बाहर से कुंडी लगा दी। तब तक कई पड़ोसी घर के बाहर एकत्रित हो गए थे। मीना ने फिर पुलिस को फोन कर दिया और माँ व बाबूजी को भी जगाया। चोर कमरे में बंद था और दरवाज़ा खटखटाया जा रहा था। पुलिस के आने तक मीना ने चोर वाले कमरे का दरवाज़ा नहीं खोला। थोड़ी देर में पुलिस आ गई और चोर को हथकड़ी लग गई। मीना के साहस और सूझबूझ की बहुत प्रशंसा हुई। उसने अपनी हिम्मत के बल पर जान और माल दोनों की रक्षा की। अगले दिन मंत्री जी ने उसे पांच हज़ार रुपए पुरस्कार के रूप में दिए और समाचार पत्र में उसका फोटो भी छपा। तो बच्चों, मुसीबत में घबराना नहीं चाहिए, हिम्मत से काम लेना चाहिए।